देश में लगातार कोरोना विस फोट हो रहे हैं ऐसे में भारत की बात की जाए तो भारत में 24 घंटे में करीब एक लाख मामले सामने आ रहे हैं जिसे देखते हुए भारत सरकार ने दूसरे देश से भारत आने वाले यात्रियों के लिए नई गाइडलाइन जारी किया जो 11 जनवरी से लागू होगी इस गाइडलाइन में कहा गया है कि साथ दिन के लिए अनिवारिये रूप से होम कॉरेंटाइन होना परेगा साथ दिन तक होम कॉरेंटाइन में रहने के बाद आठवे दिन आठीपीसिया टेस्ट कराना जरूरी होगा इसके बाद ही यह घर से नि करोना की गंभीर स्थिती के मद्दे नजर यह निर्ने हुआ कि विदेश से आने वालों को तुरंत ही बाहर निकालने या इधर उधर घूमने की इजाजत नहीं होगी वहीं जोखिम भरे देशों से आने वाले यात्रियों को अराइवल पॉइंट पर कोवी टेस्टिंग के सेंपल्स जमा कराने होंगे नए नियमों के मुताबिक टेस्ट रिजल्ट आने के बाद ही उन्हें एरपोर्ट परिसर को छोड़ने दिया जाएगा जो यात्री एक्ट रिस्क देशों से आएंगे उन्हें एरलाइन्स की और से बता दिया जाएगा कि उन्हें अराइवल के बाद टेस्टिंग और कॉरंटीन से गुजरना होगा तो जिस तरह सुदेश में लगातार कोरोना के विस्फोट हो रहे हैं भारत में 24 घंटे में एक लाख मामले सामने आ रहे हैं ऐसे में दिल्ली महराश समीत कई राजों की स्थिती काफी खराब हो गई है बट्टे संक्रमन के बीच विदेशों से आए लोगों के लिए अगर भारत में आते हैं तो संक्रमन काफी फैल सकता है जिसे देखते वे स्वासमंत्राले ने यह फैसला लिया है तो इसलिए काफी सतर्क रहने की जरूरत है क्योंकि कोरोना की स्थिती काफी खराब हो गई है लगातार जो है क कोरोना वी स्थोट हो रहे हैं अगर हम सतर्क नहीं रहेंगे तो आने वाले इस्थिती बद से बत्तर हो जाएगी तो ऐसे ही तमाम अपडेट के लिए बने रहे हो देखते रहे हो फर्स्ट बियार जहार खर्ण संत्र मंत्र के बाशा, भारत के जाने माने सर्विसे गुरु खांजी मिलेगा हर समस्या का समधार गैरंटी के सांथ मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिष्टे आते थे पर कोई न कोई अर्चन पड़ जाती थी इसी वज़ा से मेरा पूरा परिवार बहुत पर्शान था बावा सी की दुआउं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहु बने बट को चाहे जहां काम होका सिर्फ यहां ग्रह कलेश, कर्श मुक्ती, प्रेम विवा, जादु टोना, पती पत्ती में अन्बन, सोतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिर्मों में प्रवेश और कोट का चैरी जैसी समस्याओं का समधान सभी समस्याओं का समधान, गुरू खांजी, अभी कॉल करें 9821707996